ये तो हम सभी चानते है कि टीवी आक्टर करन पटेल को हीना खान एक हाक नहीं भाती इसके पीछे की वज़ा है हीना खान का बिग बॉस के घर के अंदर का रवया जबकि बिग बॉस के घर में हीना खान टेलिविजन इंडस्री का फेमस नाम है इसके चलते हीना खान पॉपलर तो है ही वही इन दिनों हीना सोशल मीडिया पर काफी ट्रोल हो रही है पिछले दिनों हीना घर के अंदर कई टीवी स्टार्स के नाम लेती नज़राई इस दौरान हीना ने साक्षी गोहर खान और संचीदा का नाम लिया इन अक्डिस पर कॉमेंट करने को लेकर हीना खान सोशल मीडिया पर काफी ट्रोल हो रही वही कई टीवी स्टार्स ने भी हीना कान को इस तरह की हरकते करने पर काफी खरीकोटी सुनाई जबकि ये है महबते स्टार करन पटेल एक बार फिर हीना पर बरस पड़े है जी हाँ जहां करन आज तक हीना के अपोजीटी खड़े रहे वही हाली में हीना को उन्होंने ऐसा कुछ कहा जिसे सुन कर हीना को थोड़ा बुराई लगा होगा बतादे कि करन ने सोशल मीडिया के जरीए हीना को सुनाई है कड़वी बाते वही करन ट्वीट कर हीना के फैन्स को डॉक्स और कैट्स बताते है जबकि रोना मत नल खोलो और आरो के पानी से अपना मूद होलो तो शायद तुम्हारा दिमाग चालू हो जाए ऐसा कहते है अब इससे तो यही लगता है कि करन हीना के हाथ दो के पीछे पड़े है बिग बॉस के घर की बात करें तो और भी जबरदस ट्रामा अभी देखने को बाकी है वही घर के सदस्यं को सारी क्लीपिंग दिखाए जाएंगे जिसमें वो एक दूसरे की नॉमिनेशन को डिसकस करते नज़र आएंगे वही आकाश के पाउतले की जमीन उस समय खिसक चाती है जब अर्शी खान उन्हें निकालने के बारे में बात करती है और कहते हैं कि उन्हें बिग बॉस के घर में किसी फेक फ्रेंट्शिप की दरकार नहीं है जबकि हितेन के घर से बाहर होने के बाद घर के सभी सदिस्य चोकने हो गये है क्योंकि अब किसी का भी भरुसा नहीं किया जा सकता खेर करन पटिल ने हीना खान के फान्स को डॉक्स और कैट्स तो कह दिया है हाला कि इस पर हीना खान का कोई भी जवाब नहीं आया है तो चलिए अगर ये वीडियो आपको पसंद आये तो इसे लाइक कॉमेंट शेयर जरूर कीजिए और पिंक विला हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए